हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम बात कर रहे हैं Nissan Magnite XV premium model की। चारों तरफ से प्रोफाइल को कवर करते हुए उसके सारे Features, Price इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखें। सबसे पहले इंजन की बात करते हैं। इंजन इसके अंदर B four D one point zero N A petrol engine मिलता है जो नौ सौ निन्यानवे सीसी के अंदर आता है। मैक्सिमम पावर इकहत्तर पॉइंट दो B H P power generate करती है बासठ सौ पचास आर पी एम पर और टॉर्क छियानवे एन एम पावर जनरेट करती है पैंतीस सौ आर पी एम पर। तीन सिलेंडर इंजन इस कार के अंदर आपको मिलेगा। मैनुअल ट्रांसमिशन में ये मॉडल आप देख रहे हैं। अब हम फ्रंट लुक को देखते हैं और फ्रंट लुक पे क्या-क्या मिलता है वो एक एक Features मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर फ्रंट लुक देखेंगे तो सबसे पहले निसान का लोगो आपको देखने को मिलेगा, क्रोम ग्रिल यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, ब्लैक कलर की जाली देखने को मिलेगी और यहाँ पर नीचे की साइड में डुअल टोन में बम्पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर फॉग लाइट और एलईडी डीआरएल, ऊपर की साइड में देखेंगे हेलोजन हेडलैम्प और एलईडी हेडलाइट इसमें आपको देखने को मिल जाएंगी। और नीचे की साइड में ग्राउंड क्लियरेंस दो सौ पाँच एम एम का देखने को मिलेगा। इंडिकेटर भी मिल जाते हैं लाइट प्रोफाइल में। तो ये सारा सिस्टम लाइट प्रोफाइल का आपको देखने को मिलेगा। सोलह इंच के एलॉय व्हील यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे, निसान का लोगो और फ्रंट में डिस्क ब्रेक आपको देखने को मिलेंगे। रियर व्यू मिरर पर आप देखेंगे तो इंडिकेटर और नीचे की साइड में कैमरा भी देखने को मिल जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन इस कार में दिया गया है। Nissan Magnite लिखा हुआ है और यहाँ पर दो वाइपर ऊपर की साइड में मिरर पर आप देख सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा है। बहुत कार ऐसी है जिसमें एक भी वाइपर आता है। साइड प्रोफाइल कुछ ऐसी दिखती है, काफ़ी प्रीमियम लुक दिखता है। कीलेस एंट्री है और यहाँ से डोर को करते हैं ओपन और डोर को ओपन करने के बाद ड्राइवर डोर पर क्या-क्या मिलता है वो चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे लॉक अनलॉक करने के लिए गेट का ऑप्शन मिल जाता है, अनलॉक करके गेट को खोल सकते हैं। यहाँ पर electric fold rear view mirror का एक ऑप्शन मिल जाता है, रियर व्यू मिरर को सेट करने का यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है और पावर विंडो का यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है, कुछ स्पेस और यहाँ पर बोतल होल्डर स्पीकर का ऑप्शन मिल जाता है। और इसकी सीट प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पर हाइट एडजस्टेबल वाली सीट आपको देखने को मिलेगी, आगे पीछे ऊपर नीचे सीट को कर सकते हैं। हेडरेस्ट एडजस्टेबल वाले हैं, सभी सीटों पर मिल जाते हैं। और फ्रंट में देखते हैं तो कुछ नीचे की साइड में तीन पैंडल, एडजस्टेबल लाइट का ऑप्शन और एसी वेंट ऊपर की साइड में, ग्लव कंपार्टमेंट काफ़ी बड़ा है और यहाँ से ऑप्शन मिल जाता है लाइटों को जलाने के लिए, इंडिकेटर को चलाने के लिए। अंदर बैठ के देखेंगे तो कुछ ऐसा दिखाई देता है। और यहाँ पर ग्लव कंपार्टमेंट की बात करें तो इसके अंदर टच मीटर, डिजिटल क्लॉक और डिजिटल ऑटोमीटर जैसे ऑप्शन यहाँ पर आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। सीट बेल्ट वार्निंग का ऑप्शन भी मिलता है। यहाँ पर स्टीयरिंग पर निसान का लोगो मिलता है, एडजस्टेबल वाला स्टीयरिंग इस कार के अंदर आपको मिलेगा। एयरबैग मिल जाएगा, हॉर्न और क्रूज कंट्रोल जैसे ऑप्शन इस कार के अंदर आपको देखने को मिले जाएंगे। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल भी मिल जाता है, यहाँ भी कुछ ऑप्शन मिलते हैं। इधर से वाइपर आप चला सकते हैं, तो कुछ ऐसे ऑप्शन मिलते हैं। यहाँ पर टच स्क्रीन सिस्टम मिल जाता आठ इंच वाला और इसमें एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले का सिस्टम मिलेगा, वाईफाई कनेक्टिविटी मिल जाती है, integrated two DIN audio, Bluetooth connectivity, चार स्पीकर मिलते हैं। और यहाँ से चारों इंडिकेटर को एक साथ जलाया जा सकता है, यहाँ से लॉक अनलॉक किया जा सकता है। ये एसी का पूरा सिस्टम, हीटर का सिस्टम मिल जाता है, इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाएगा आपको, कुछ स्पेस मिलेगा, बारह वोल्ट का चार्जर यहाँ पर सामने मिल जाएगा, यूएसबी कनेक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, कुछ स्पेस।
गियर लीवर मैनुअल ट्रांसमिशन में यहाँ पर आप हैंड ब्रेक देख रहे हैं और दोनों सीटों को, सीट बेल्ट को कनेक्ट करने का दोनों सीटों पर ऑप्शन मिल जाता है। तो ये ओपन नहीं होता आर्मरेस्ट जो है, तो काफ़ी चौड़ा है और आगे की साइड में कप होल्डर भी देखने को मिलेंगे। ऊपर की साइड में देखेंगे तो डे नाइट वाला मिरर मिल जाएगा और यहाँ पर वैनिटी मिरर मिल जाते हैं। लाइट यहाँ पर नहीं मिलती, ये लाइट का ऑप्शन है जो रीडिंग लैंप कहलाएगा, तो ये मिल जाता है और ये भी काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर भी वैनिटी मिरर, यहाँ पर ड्राइवर सीट को छोड़कर सभी सीटों पर हैंडल मिल जाते हैं पकड़कर बैठने के लिए। तो ये काफ़ी अच्छे ऑप्शन इस कार के अंदर Features मिल जाते हैं। आपको ये कार कैसी लगती है आप कमेंट करके बता सकते हैं, आपके पास है या नहीं, आप खरीदना चाहते हैं तो वो भी आप बता सकते हैं कमेंट करके। पैसेंजर डोर पर देखेंगे तो हमें क्या-क्या मिलेगा, यहाँ पर देख लें तो आप यहाँ पर भी आपको एक कैमरा मिलता है, कैमरा 360 डिग्री वाला यहाँ पर सब जगह आपको मिलेगा। तीन कैमरे मिलते हैं इस कार में। डोर ओपन करने के बाद कुछ ऐसा ही दिखाई देता है, पावर विंडो का ऑप्शन, अनलॉक का ऑप्शन, इस स्पीकर और बोतल होल्डर का ऑप्शन, यहाँ पर एसी वेंट, एयरबैग और यहाँ पर काफ़ी सुंदर है पूरा। ये जो आप देख रहे हैं डुअल टोन में ही कहलाएगा, ब्लैक कलर के दो टोन इसमें मिलेंगे आपको। ग्लव कंपार्टमेंट में लाइट है, एडजस्टेबल सीट है और एडजस्टेबल हेडरेस्ट है, तो ये काफ़ी अच्छा है। और सभी सीटों पर सीट बेल्ट का ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पर। और मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कम बजट की कार है तो काफ़ी अच्छे Features इस कार के अंदर आपको मिलेंगे। इसके मैं Price भी डिस्कस करूँगा आगे थोड़ा सा। और बैक टायर की बात करें तो यहाँ पर एलॉय व्हील में ड्रम ब्रेक आपको देखने को मिलेंगे, डिस्क ब्रेक देखने को नहीं मिलते। ऊपर की साइड में देखते हैं तो कुछ ऐसा दिखाई देता है, स्पोर्ट लुक वाला एंटीना, और यहाँ पर रूफ रेल दिखाई देती है, एंटीना है। और यहाँ से पीछे की साइड में प्रोफाइल कुछ ऐसी दिखाई देती है। Light profile, LED tail light आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। इसमें फॉग लैंप और इंडिकेटर का ऑप्शन, निसान का लोगो, Magnite लिखा हुआ। ऊपर की साइड में देखेंगे यहाँ पर वाइपर, डिफॉगर का ऑप्शन, मिरर पर एक छोटी सी लाइट और रूफ कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगी। थोड़ा सा दूर से देखते हैं तो दूर से कुछ ऐसा दिखाई देगा। पीछे का पूरा लुक यहाँ पर बम्पर डुअल टोन में आपको देखने को मिलेगा। पार्किंग सेंसर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। और इसके बूट स्पेस को करते हैं ओपन। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको 336 लीटर का बूट स्पेस मिलेगा, लाइट इसमें मिल जाएगी और यहाँ पर स्टपनी का टायर मिल जाएगा और कुछ टूल्स भी इस कार के अंदर आपको मिलेंगे, जैक और टूल्स मिल जाते हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छे ऑप्शन इस कार में मिल जाते हैं। और ओपन करते हैं तो पावर बूट है, ये इस प्रकार से ऊपर जाता है और ऊपर से फिर नीचे आता है। यहाँ पर दो लाइटें मिल जाती हैं नंबर प्लेट पे जो लाइटें आती है उसके लिए, और पीछे की साइड में भी आपको कैमरा मिल जाएगा। और साइड प्रोफाइल कुछ ऐसी है। और यहाँ पर फ्यूल टैंक की बात करें तो इसमें 40 लीटर का फ्यूल टैंक आपको मिलेगा। माइलेज देती है ये 18.75 किलोमीटर का पर लीटर का माइलेज, एरिया माइलेज जैसा कि कंपनी दावा करती है। और ये गेट कुछ ऐसा दिखाई देगा। गेट, तीन गेट बिल्कुल सेम है और एक गेट पर थोड़े से Features ज़्यादा हैं, तो ये वही Features मिलते हैं सभी तीन गेटों के बराबर। अंदर बैठ के देखेंगे कि अंदर हमें क्या-क्या मिलता है और अंदर का पूरा सिस्टम कुछ ऐसा दिखाई देता है। और हम अब सेफ्टी फीचर की बात करें तो एबीएस सिस्टम मिलता है, जैसे यहाँ पर लाइट भी मिल रही है।
एबीएस सिस्टम मिलता है, brake assist, centre lock, power door lock, child safety door lock, anti thief alarm, दो एयरबैग, पैसेंजर एयरबैग मिलता है और ड्राइवर एयरबैग इसमें मिलता है। सीट बेल्ट वार्निंग का option, door ajar warning, tyre pressure monitor, crush sensor, engine check warning और ईबीडी का सिस्टम भी आपको इसमें देखने को मिलेगा। तो ये सारे Features सेफ्टी ना, के नाम पर आपको देखने को मिलेंगे। तो ठीक ठाक Features मिल जाते हैं। पीछे की साइड में एसी वेंट मिल जाते हैं, लेग रूम यहाँ पर काफ़ी है और पीछे की साइड में एसी वेंट के नीचे बारह वोल्ट का चार्जर भी मिल जाएगा। अगर हम सीटों को थोड़ा आगे कर देते हैं फ्रंट वालियों को तो पीछे स्पेस और ज़्यादा बन जाता है। यहाँ पर हेडरेस्ट हैं, ये भी है हेडरेस्ट है और यहाँ पर आर्म रेस्ट आप देख रहे हैं तो इसमें कप होल्डर भी मिल जाएंगे। पीछे का डैशबोर्ड लगने के बाद काफ़ी सुंदर प्रीमियम लुक आ जाता है। और इस कार के अंदर आपको वॉइस कंट्रोल का ऑप्शन मिल जाता है और गियर शिफ्ट इंडिकेटर का ऑप्शन मिल जाता है। जब आप गियर चेंज करते हैं तो इसमें आपके मीटर पर दिखाई देगा। अब थोड़ा सा बात करते हैं इस कार के डिमेंशन और कैपेसिटी की। तो लेंथ उनतालीस सौ चौरानवे एम एम है, विड्थ सत्रह सौ अट्ठावन, हाइट पंद्रह सौ बहत्तर एम एम की मिल जाती है और ग्राउंड क्लियरेंस दो सौ पाँच एम एम का मिलता है, जैसे मैंने पहले ही बताया था। और व्हील बेस पच्चीस सौ एम एम के आपको देखने को मिलेंगे। कर वेट नौ सौ उनतालीस के जी यानी नौ कुंटल उनतालीस किलो वजन भी इस कार के अंदर आपको देखने को मिलेगा। तो मैंने ये सारा सिस्टम बता दिया आपको। अब बात कर लेते हैं इसके Price की। तो एक्स शोरूम Price इसके बेस मॉडल की कीमत छः लाख से स्टार्ट होकर टॉप मॉडल की कीमत ग्यारह लाख दो हज़ार तक जाती है। और ये जो आप वीडियो देख रहे हैं Nissan Magnite xv premium model की, इसकी एक्स शोरूम कीमत आठ लाख उनसठ हज़ार रुपये से स्टार्ट होकर ऑन रोड कीमत जाती है नौ लाख सत्तर हज़ार रुपये तक। तो ये मैंने सारे आपको Features और Price इसी वीडियो में बता दिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।